Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की जो वैकेंसी आपकी फ्रेंड्स से जारी की गई थी एएलपी पोस्ट के लिए, जिसके लिए आपने ऑनलाइन आवेदन किया होगा, जिसकी इंपॉर्टेंट डेट थी 20 जनवरी 2024 से 19 फरवरी 2024 तक आपने ऑनलाइन फॉर्म को अगर अप्लाई किया है और आपके फॉर्म में अगर कोई भी गलती हो गई है तो फ्रेंड्स आप उस गलती को मॉडिफाई कर सकते हैं, सही कर सकते हैं। इसके लिए फ्रेंड्स जो इंपॉर्टेंट डेट है वो नोटिफिकेशन में आपको देखिए यहाँ पर देखने को मिल जाती है, date of modification window for correction in application form with payment of modification fees आपकी फ्रेंड्स जो आपकी रहेगी वो 20 फरवरी 2024 से 29 फरवरी 2024 तक आपकी फीस यहाँ पर लगने वाली है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप आपकी मॉडिफिकेशन फीस इस डेट तक अप्लाई करने के बाद आप पे कर सकते हैं। अगर आपकी कोई भी गलती हो गई है आप उसे सही कर पाएंगे। आपको यहाँ पर प्लीज़ नोट सेक्शन दिया गया है कि जो डिटेल आपने फिल की हुई है क्रिएट एन अकाउंट में, मतलब जब आपने रजिस्ट्रेशन किया होगा उस रजिस्ट्रेशन करते समय जो भी जानकारी आपने फिल की होगी वो आपके यहाँ पर और आपके आरआरबी आपकी फ्रेंड्स जो भी आपने चूज़ की है वो आपकी मॉडिफाई नहीं होगी। बाकी अदर पोस्ट जितनी भी जानकारी है वो आप मॉडिफाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये पोर्टल आपके सामने यहाँ पर ओपन हो जाता है, जिसके लिए आपको इस पोर्टल पर आना होगा और डायरेक्ट लिंक फ्रेंड्स आपको फ्रेंड्स वीडियो डिस्क्रिप्शन में जॉबरास्ता डॉट कॉम पर भी देखने को मिल जाएगा। बात करते हैं रेलवे RRB ALP का ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे एडिट कर सकते हैं, करेक्शन कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड का ये ऑफिशियल पोर्टल है जहां से आपने अप्लाई किया होगा। अब यहाँ पर देखिए अप्लाई में आपने यहाँ पर क्रिएट एन अकाउंट किया होगा, पर अब आपको यहाँ पर क्योंकि मॉडिफिकेशन करना है तो ऑलरेडी हैव एन अकाउंट पर आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद है sign in into your account, तो आपका मोबाइल नंबर या मेल आईडी या फ्रेंड्स आपने जो अपने जो पासवर्ड क्रिएट किया होगा वो पासवर्ड डालकर एक कैप्चा कोड डालकर आप लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप पासवर्ड भूल गए हैं तो फॉरगेट पासवर्ड ऑप्शन भी है, आपका मोबाइल नंबर और डेट ऑफ बर्थ और एक कैप्चा कोड डालकर आप प्रोसीड करेंगे तो अपना पासवर्ड आप जनरेट कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर सिंपली यहाँ से लॉगिन कर लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स आप अपने पोर्टल पर लॉगिन हो जाएंगे और यहाँ पर देखिए आपको एक लिंक मिलता है व्यू एंड मॉडिफाई एप्लीकेशन का, आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने देखिए आपके सामने एक पोर्टल ओपन होगा जहां पर आपको आपका रजिस्ट्रेशन नंबर शो करता है, पोस्ट का नाम, पेमेंट स्टेटस आपको यहां पर देखिए शो करेगा। आप यहां पर व्यू एप्लीकेशन करके आपके एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट सेव रख सकते हैं और इसके साथ में आपको एक ऑप्शन मिलता है देखिए यहाँ पर मॉडिफाई का, तो आप दिए गए इस लिंक पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे कहा गया है you can modify application particular except, मतलब इनको छोड़कर नाम, father name, mother name, gender, date of birth, mail ID और मोबाइल नंबर। इसमें फ्रेंड्स आपसे कहा गया है last date application form में आपको जो यहाँ पर मॉडिफिकेशन है उसके लिए ढाई सौ रुपये फीस आपको यहाँ पर पे करनी होगी। तो आप I understand and I agree पर क्लिक कर देंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका जो फॉर्म है वो दोबारा से यहाँ पर ओपन हो जाएगा और यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपके मैरिटल स्टेटस का ऑप्शन है, रिलीजन का ऑप्शन है, आपका लैंग्वेज ऑफ एग्जामिनेशन अगर आप यहाँ पर चेंज करना चाहें तो वो कर सकते हैं, कोई भी विजिबल मार्क है तो आप उसकी एंट्री यहाँ पर दोबारा से कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपका देखिए फ्रेंड्स कम्युनिटी ऑप्शन है, तो यहाँ पर देखिए general, SC, ST, OBC, EWS जो भी आपकी कैटेगरी है, आपका सर्टिफिकेट नंबर क्या है, इशूइंग अथॉरिटी कौन सी है, इसमें से किसने ये जारी किया है वो आप जानकारी दे सकते हैं, इशूइंग स्टेट कौन सा है, डेट ऑफ इशू क्या है। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको अगर फ्री पास चाहिए एग्जाम में एंट्री करने के लिए तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं। और इसके बाद आपका नियरेस्ट रेलवे स्टेशन कौन सा है और आपको valid caste certificate PDF format में यहाँ पर अपलोड करना होगा। इसके बाद आपका एड्रेस सेक्शन है नीचे, तो आप अपना एड्रेस भी यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपकी अदर डिटेल्स का। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो यस या नो कर सकते हैं, पीएच कैंडिडेट हैं तो यस या नो कर सकते हैं, ईबीसी सर्टिफिकेट होल्डर हैं तो आप यस या नो कर सकते हैं, एम्प्लॉय हैं इंडियन रेलवेज में तो आप यस या नो कर सकते हैं, करंट डिपार्टमेंट या ऑर्गेनाइजेशन अगर आपका कोई है तो आप उसकी जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आने पर आपको यहाँ पर देखिए आपका account holder name, account number आपको यहाँ पर देना होगा, आईएफएससी कोड आप यहाँ पर डालकर उसे कंफर्म कर सकते हैं। तो ये बेसिक जानकारी है जो कि अगर आपको यहाँ पर लगता है कोई भी एडिट आपको करना है तो आप उस जानकारी को एडिट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आपके क्वालिफिकेशन का है और क्वालिफिकेशन में देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर टेंथ प्लस में आईटीआई रिक्वायर्ड है, टेंथ प्लस में अप्रेंटिसशिप रिक्वायर्ड है या डिप्लोमा आपके पास है या फिर डिग्री आपके पास है, आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए टेंथ एंड ट्वेल्थ की जानकारी अगर आपको एडिट करना है तो देखिए आपको यहाँ पर एडिट का लिंक मिल जाता है, आप इनमें से किसी भी ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं और उस जानकारी को यहाँ पर एडिट कर सकते हैं और उसके बाद दोबारा से अपडेट कर सकते हैं। इसके अलावा मान लीजिए कोई और क्वालिफिकेशन आप ऐड करना चाहें तो आप यहाँ से उस क्वालिफिकेशन को भी ऐड कर पाएंगे। इसके बाद आप नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए सैंपल के तौर पर मैंने फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करके आपको शो किए हुए हैं। तो आप व्यू सैंपल फोटो पर जाएंगे तो यहाँ पर देखिए सैंपल फोटो आपको दी गई है, तो आपका जो फोटो है वो कुछ इस तरह का होना चाहिए। इसमें फ्रेंड्स आपका देखिए जो फोटो है वो 30 से 70 केबी के बीच में होना ज़रूरी है। इसके अलावा आपका सिग्नेचर आपको यहाँ पर अपलोड करना है और अगर आपको लगता है इनमें कोई गलती है तो आप ब्राउज पर क्लिक करके दोबारा से इसे री अपलोड यहाँ पर कर सकते हैं और उसके बाद ही आप इसे अपलोड एंड सेव पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको जो एग्जाम ट्रेड है आपकी सीबीटी 2 के लिए वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, आप जो भी सीबीटी ट्रेड यहाँ पर सेलेक्ट करना चाहें। इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर इसे टिक करेंगे, नीचे आने पर आपको यहाँ पर इसे डिक्लेयर करना है, प्लेस का नाम देना है और उसके बाद प्रीव्यू एप्लीकेशन आपको यहाँ से कर लेना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स प्रीव्यू चेक करने के बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए डिक्लेयर करना होगा कि आपने इसको रीचेक कर लिया है। इसके बाद एक ऑप्शन है जनरेट ओटीपी का, आपके पास फ्रेंड्स एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी आपको फ्रेंड्स यहाँ पर वेरीफाई करनी होगी। ओटीपी वेरीफाई करने के बाद ही फ्रेंड्स आपका यहाँ पर जो है फीस ऑप्शन है वो फ्रेंड्स आपका यहाँ पर ओपन होगा और यहाँ पर देखिए पे नाउ का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपका फ्रेंड्स देखिए जो पेमेंट गेटवे है ये ओपन हो जाएगा और यहाँ पर फ्रेंड्स आप कार्ड के माध्यम से या नेट बैंकिंग के माध्यम से आपके पेमेंट को कंफर्म कर सकते हैं। जब आपका पेमेंट वेरीफाई हो जाएगा इसके बाद आपका मॉडिफिकेशन भी कंप्लीट हो जाएगा। तो मैंने आपको यहाँ पर सारी जानकारी प्रोवाइड कर दी है कि कैसे फ्रेंड्स आप यहाँ पर centralise employment notice C N number zero one slash दो हज़ार चौबीस जो कि रिक्रूटमेंट है रेलवे RRB ALP पोस्ट के लिए, इसका ऑनलाइन फॉर्म में आप मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। क्या क्या आप मॉडिफाई कर पाएंगे और आपका पेमेंट कितना लगेगा, कैसे आपको पेमेंट करना है, ये सारी जानकारी मैंने आपको प्रोवाइड कर दी है। 20 फरवरी 2024 से आपका लिंक एक्टिवेट हो गया है, 29 फरवरी 2024 तक ये लिंक एक्टिवेट रहेगा। तो फ्रेंड्स अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो इन गिवन डेट में आप इसमें जो आपका फॉर्म है उसमें मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.